हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं BSTC 2020 के एग्ज़ाम के लिए जो भी तैयारी कर रहे हैं उन स्टूडेंटों के लिए। दोस्तों, हमने शुरू किया था 2019 का solved paper, तो उसका ये पार्ट बी है। जी हाँ दोस्तों, आज हम सामान्य ज्ञान यानी राजस्थान के जो जीके के क्वेश्चन आते हैं BSTC 2000 BSTC में, वो 2019 में कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे वो देखेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने रीजनिंग के सारे क्वेश्चन देख लिए, तो आपने वो वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, उससे आप वो वीडियो देख लें। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। दोस्तों इक्यावनवां प्रश्न जो आया था वो आया था कि सामूहिक जोर के स्थान को क्या कहा जाता है। तो दोस्तों सामूहिक जोर के स्थान को कहा जाता है बायांसा का थान। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर था इसका। अगला बावनवां क्वेश्चन देखें तो मंत्रियों की हवेली किस जिले में स्थित है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, मंत्रियों की हवेली ध्यान रखना है दोस्तों, चूरू में स्थित है, तो ये तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आया था किस संगीतज्ञ को ज्योति मोती के नाम से जाना जाता है, तो यह है मोतीराम ज्योतिराम। जी हाँ दोस्तों, मोतीराम ज्योतिराम को ज्योति मोती के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन आया था राजस्थान में भविष्य में होने वाली क्रांति ज़्यादा सफल प्रमाणिक प्रमाणित होगी, तो ये हो जाएगी श्वेत। तो यहाँ पर पिचपनवें क्वेश्चन की यदि बात करें, राजस्थान में सिंचित भूमि में सीलिंग की मात्रा कितनी है, तो यह है सात पॉइंट अट्ठाईस से लेके दस पॉइंट तिरानवे हेक्टेयर पर। छप्पनवां क्वेश्चन आया था गंगाबाई नामक स्वतंत्रता सेनानी ने किस प्रजामंडल आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाई थी, तो गंगाबाई नामक स्वतंत्रता सेनानी ने जो निभाई थी नाथ द्वारा प्रजामंडल। अगले बात करें तो गौरी शंकर हीराचंद ओझा ने अपनी पुस्तक प्राचीन लिपिमाला का प्रथम भाग अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में किस समर किसे समर्पित किया था, तो ये हो जाएगा कर्नल जेम्स टोड को। अगली क्वेश्चन की बात करें जिलानी माता किस क्षेत्र की देवी है, तो ये है अलवर की। अगला क्वेश्चन उनसाठवां आया था नौ शेर खां नीति सुधा नामक ग्रंथ फारसी पुस्तक तोकियत ए केसर का हिंदी अनुवाद, ये अनुवाद मुंशी देवी प्रसाद द्वारा कब किया गया, तो अठारह सौ उन्यासी में, पहला ऑप्शन करेक्ट होगा। साठवां क्वेश्चन आया था निम्न में से कौन सी पुस्तक दीवान बहादुर हरविलास शारदा द्वारा रचित नहीं है, तो इसका राइट आंसर था शेर शाह की जीवनी, बाकी सारी इन्हीं की लिखी गई है। अगले की बात करें तो सूफी शेख हमीदुद्दीन नागौरी का जन्म कहाँ हुआ था, तो ये हुआ था दिल्ली में। तो ये इकसठ तक हमने देखा। चलते हैं बासठवें क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, निम्न में से निम्न में से किस किस किले में टांका निर्माण का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण पाया जाता है? तो ये हो जाएगा जयगढ़ का दुर्ग। अगला है, गाय के शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो 101 डिग्री फारेनहाइट। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में उपलब्ध भूजल में से कितने प्रतिशत जल का दोहन हो चुका है? तो यह छिहत्तर पॉइंट अठहत्तर प्रतिशत का। अगला क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित कथनों में से सही को चुनिए। तो पहला कथन था, दूसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत सर्वप्रथम औद्योगिक विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई। और दूसरा कथन था, राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में औद्योगिक क्षेत्र का योगदान 28 से 30 प्रतिशत रहता है। तो दोस्तों कथन एक और दो दोनों ही सही है, तो पहला ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आया था, बताइए राजस्थान में मछली निषेध काल कब होता है? तो ये हो जाएगा दोस्तों दूसरा ऑप्शन राइट, 16 जून से 31 अगस्त तक। अगला है, पश्चिमी विक्षोभों से होने वाली वर्षा मावठ कहलाती है। यह वर्षा रबी की फसलों के लिए लाभकारी होती है। राजस्थान में इसे किस नाम से जाना जाता है? तो इसे गोल्डन ड्रॉप्स के नाम से राजस्थान में जाना जाता है, जो मावठ होती है। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए। एक तरफ घासें दे रखी है, एक तरफ आपको प्राप्ति स्थल दे रखे हैं, तो आपको इनको सुमेलित करना है। इनका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर दो, तो ये राइट आंसर हो जाएगा दूसरा ऑप्शन। अगले क्वेश्चन की बात करें तो निम्नलिखित कथनों का परीक्षण कीजिए तथा नीचे दी गई कूटों का उपयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ए, सी और डी सही है। ए यानी पढ़ के बता देता हूँ, शुष्क सागवान के वन राजस्थान के दक्षिणी व दक्षिणी पूर्वी जिलों में पाए जाते हैं, बिल्कुल सही बात है। सी में लिखा हुआ है खेर वन राज्य के दक्षिणी पूर्वी भाग में पाए जाते हैं, बिल्कुल सही बात है। और डी है मिश्रित पतझड़ वन राज्य के अरावली पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं, तीनों सही है दोस्तों, बी वाला यहाँ पे गलत है। अगले में बात करें तो लाल लोही में मिट्टी किस जिले में नहीं पाई जाती है? तो ये जोधपुर में नहीं पाई जाती है, बाकी उदयपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ में पाई जाती है। अगला है जोबनेर में कृषि कॉलेज की स्थापना किसने की? ज्ञातव्य है कि ये राजपूताना व मध्य भारत का प्रथम कृषि कॉलेज था, तो इसको बसाया था नरेंद्र सिंह ने। अगला है चीनी यात्री हेनसांग ने भीनमाल को क्या नाम दिया? तो पोलो मिलो ये नाम दिया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों तेरहवें क्वेश्चन की तरफ। महाराणा सांगा का अंतिम संस्कार बसवा नामक स्थान पर किया। ये बसवा नामक स्थान किस जिले में पड़ता है? तो ये पड़ता है दौसा जिले में। पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर था इसका। दोस्तों यदि आप BSTC 2020 की तैयारी कर रहे हैं तो लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करें। चौथवा क्वेश्चन आया था, इब्राहिम पूरब दिशान उल्टे पश्चिम मुदा फरने दे पयाण दखली महबसा ने दौड़े सांगो दामन ताहू सुल्तान। ये दुआ किस शासक के लिए प्रचलित है? तो यह है महाराणा सांगा के लिए। जी हाँ दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी ख्यात में सुमेल युद्ध का वर्णन मिलता है? तो ये मिलता है जोधपुर की ख्यात में गिरी सुमेल युद्ध का वर्णन मिलता है। अगला है सही सुमेलित युग्म है, तो उपयुक्त सभी सही है।
देखते हैं। सहेली बात की ओढ़नी घूमर लेती स्त्रियों की आकृतियों से युक्त ओढ़नी होती है, बिल्कुल सही बात है। पुतली बात का ओढ़ना पीले पल्लों पर स्त्रियों की आकृतियां उकेरी गई हो, बिल्कुल सही बात है। मोरनी बात की ओढ़नी नाचते मोरों की आकृतियों से युक्त ओढ़नी कहलाती है, तो उपयुक्त सभी का ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला है दोस्तों, तारकशी के जेवर कहाँ के प्रसिद्ध हैं? तो तारकशी के जेवर है जयपुर और नाथद्वारा के फेमस। अगला क्वेश्चन आया था, जापान की कौन सी एयर कंडीशनिंग कंपनी है जिसने नीमराना प्लांट में अक्टूबर 2017 में व्यावसायिक उत्पादन शुरू कर दिया था? तो यह है डाइकिन। आगे बढ़ते हैं उन्यासीवें क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित उद्योगों की स्थापना के संबंध में विचार कीजिए और इनको गठन के तिथि क्रम में जारी रखते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। आप इन चारों को देख लें और सही उत्तर जो है इसमें यह हो जाएगा आपके दूसरा ऑप्शन सही। जी हाँ दोस्तों, पहले आएगा ए, फिर आएगा बी, फिर आएगा सी और फिर डी, यानी चारों व्यवस्थित क्रम में ऑलरेडी हैं। आगे बढ़ते हैं, अस्सीवां क्वेश्चन है, परंपरागत ऊर्जा स्रोतों का सही युग्म है, तो ये हो जाएगा खनिज तेल, कोयला और पन बिजली। अगला है, उच्च शिक्षा में कौशल विकास को शामिल करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये बन गया है राजस्थान। अगला है, अगरबत्ती स्टिक बनाने में मुख्यतः कौन सी लकड़ी उपयोग में लाई जाती है? तो बांस की लकड़ी उपयोग में लेते हैं। अगला है, निम्न में से किसे हिंगलाज माता का अवतार माना जाता है? तो ये माना जाता है आवड़ माता का। चलिए दोस्तों, चौरासीवां क्वेश्चन है, राजस्थानी नाटकों के जनक कहलाते हैं कन्हैयालाल पंवार। फिर है, अलगजा वादकों का गांव किस जिले में है? यह है बाड़मेर में। अगला छियासीवां क्वेश्चन आया था, राजस्थान के मांड गीत नामक पुस्तक की लेखिका कौन है? तो यह है मांगीबाई आर्य। तीसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भाषा भारत नाम से महाभारत का डिंगल में पदानुवाद किया था, किसने किया? तो सत्यासीवां क्वेश्चन जो है उसका राइट आंसर देखते हैं दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा खेतसी संधू ने। जी हाँ दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, इन पंक्तियों के रचयिता कौन है? पंक्तियां क्या है? माई एड़ा पूत जन जेड़ा राणा प्रताप, अक्सर सुतो ओज के जान सिराणे सांप। तो ये लिखा था दुरसा आडा ने। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, गुणनबावा क्वेश्चन जो आया था, किस समाचार पत्र ने विधवाओं के पुनर्विवाह के लिए निःशुल्क विज्ञापन प्रकाशित किए थे? ये किया था नव राजस्थान ने। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नब्बेवां क्वेश्चन है, मानगढ़ में संप सभा का द्वितीय अधिवेशन गोविंद गिरी की अध्यक्षता में कब आयोजित हुआ? ये हुआ था सत्रह नवंबर उन्नीस सौ तेरह में। चलिए दोस्तों, इक्यानवेवां क्वेश्चन देखते हैं, जयपुर के उस कछवा वंशीय शासक का नाम बताइए जिसने अपनी प्रेमिका रसकपुर के नाम जयपुर रियासत का आधा राज्य करवाने के साथ ही टकसाल से उसके नाम पर सिक्के जारी किए। तो यह है जगत सिंह, पहला ऑप्शन राइट आंसर होगा। बारहवां क्वेश्चन आया, निम्न में से राजस्थान के किस दुर्ग को दक्षिण का द्वारगढ़ के नाम से जाना जाता है? तो यह है शेरगढ़ का किला। और तिरानवेवां क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वप्रथम बीकानेर रियासत ने पंचायती राज के संबंध में कानून बनाया था।
तो ये हो जाएगा इसका राइट आंसर 1928 में। 94 नंबर है, लिकाई या लिपाई टिपाई नुकलिया चूका संबंधित है बंदेज से। तो दोस्तों ये बंदेज के प्रकार होते हैं। अगला है 95, राजस्थान के नए महाधिवक्ता बने, तो ये इसका राइट आंसर उस समय था महेंद्र सिंह सिंघवी। 96 है, मीडिया क्षेत्र में योगदान के लिए 2018 का बांगड़ विभूति पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया था गोपेंद्र नाथ भट्ट को। 97 है, राज्य सरकार ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय के तस्वीर वाले लेटर हेड को बदलकर अब किसका प्रयोग करेगी? तो इसका राइट आंसर था दोस्तों अशोक स्तंभ। जी हाँ दोस्तों, पहला ऑप्शन। अगला है, राजस्थान पर्यटन विभाग का लोगो बदलकर रख दिया गया है, पधारो मारे देश बन गया है। अगला 99, वन स्थली विद्यापीठ के दीक्षांत समारोह में किस अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी को डॉक्टरेट की मानक उपाधि दी गई? पीवी सिंधु को। और लास्ट में जो क्वेश्चन पूछा गया था, 14 जनवरी को राजस्थान में किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है मानव स्वतंत्रता दिवस के रूप में। तो दोस्तों ये 2019 में जो राजस्थान जी के सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन आए थे 50, उनको हमने डिस्कस किया है। दोस्तों आपको वीडियो कैसे लग रहे हैं आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और इससे अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे पार्ट 6 की, जिसमें शिक्षण अभिक्षमता के 50 सवाल जो इंपॉर्टेंट होते हैं BSTC के लिहाज से, उनको हल करने वाले हैं। तो दोस्तों BSTC 2020 से संबंधित बहुत सारे मॉडल पेपर और रीजनिंग के कुछ महत्वपूर्ण टॉपिकों के जो है टाइप्स में डालने वाला हूं। तो दोस्तों लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलते हैं नए वीडियो में टीचिंग एप्टीट्यूड वाले क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।